हलो फ्रेंड्स कैसे आप स्वागत आप सभी का तो देखिए आज बनाने वाली हूं मैं फ्रूट कस्टड तो आईए शुरू करते हैं तो देखिए सबसे पहले मैंने यह भागोना ले लिया है तो देखिए बहुत ही आसान और एजी रेसिपी है एक बार जरूर ट्राई करें तो यहां पर मैंने तीन कप उबलवा दूद है आप कच्छे दूद का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो तीन कप दूद का इस्तमाल किया है मैंने तो देखिए यह तीन कप दूद हो गया है गैस ओपिन कर दी है और इसके बाद देखिए चलाते हुए नीचे ने लग जाए थोड़ा चलाएंगे इसको और उबलने तक इसको थोड़ा बीच-बीच में चलाते रहेंगे तो यहाँ पर देखिए उबाल आ चुका है दूद में थोड़ा सा और पकाना है हमें इसको अच्छी तरह से उबाल आने के बाद तो देखिए चीनी आप अपने हिसाफ से मैंने यह आदिकटोरी से थोड़ी सी कम चीनी का इस्तमाल किया है आप अपने स्वात के अनुसार मतलब आप कैसा मीठा पसंद करते हैं हलका यह ज़ाद है उस हिसाफ से चीनी का इस्तमाल कर सकते हैं कश्टर्ड थोड़ा मीठा हो तब अच्छा लगता है अच्छे से चलाना है चलाते रहना तब तक चीनी इसमें दूद में खुलना जाए चलाने से क्या होता है कि चीनी नीचे नहीं लगती है तो देखी चीनी अच्छे से मिल चुकी है और वाल भी अच्छे से आ चुका है तो अब हम क्या करेंगे एक कटोरी ले लिए हमने तो इसमें मैं ये दो चम्मच जो खाने वाली चम्मच होती है नोर्मली छोटी चम्मच दो चम्मच कस्टड लेने वाली मिया पर और आप देखिए बैनिला कस्टड का इस्तमाल करें और कस्टड नाले में और यहां पर मैंन इसमें पानी डाल लिया है और अच्छे से इसको चलाना है ताकि इसमें लम्स न पड़ जाएं अच्छी तरना से जब तक न खूल जाएं इसको चलाते रहना हैं आप चाहें तो इसको ठंडे दूदमें भी इसका इस्तव्पाल कर सकते हैं इसको घोल सकते हैं तो देखिए अच्छे तरह से मिल चुका है तो देखिए इसमें दूद में हम इसको डाल देंगे दूद में डालने के बाद जल्दी से इसको दूद चला दूद में अच्छे से मिला देंगे चला कर वो देखिए डालने के थोड़ी सी देर बाद ही हमारा दूद ये कितना गाड़ा हो चुका है देखिए बहुत फर्क आ गया है अच्छे से गाड़ा हो चुका है ये दूद थोड़ा चलाते रहना है चलाने से क्या होता है यह कश्टर इसमें लंस नहीं पड़ते तो देखिए बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है आप जादे देन नहीं पकाना इसको बस एक से डेड़ मिनट तक और पकाना है मीडे माच कर दिये मैंने तो यहां पर एक उबाल आ चुका है इसमें तो मैं दिखाती हूँ किस तरह से यह तो देखिए इतना ही गाड़ा होना चाहिए जाद गाड़ा नहीं होना चाहिए इसको क्योंकि ठंड़ा होने के जितना कश्टर ठंड़ा होगा उसकी जो टाइट होता जाएगा जितना ठंड तो दीए थोड़ा ठंडा हो चुका है और थोड़ देर इसको ठंडा करके फ्रीज में रखने वाली हूं मैं इसको 3-4 घंटे के लिए रखने वाली हूं आई यह रखते हैं इसको फ्रीज में तो दीए यहां पर मैंने केले पपीता सेव और अनार इन चार फलोगों ले लिया आप चाहें तो अपनी पसंद से कोई से भी फल ले सकते हैं तो इनको मैंने बारिक काटा ज्यादा मोटा नहीं काटा तो दीए हमारा कस्टर भी तयार हो चुका है और इसकी जो पहले से हैं ठीकनेस काफी गाड़ा हो चुका है तो अच्छे से इसको चला के इसमें फल लेट करने वाली हूं बिलकुल बड़ी है हो गया जैसा हमें चाहिए था गाड़ा नहीं है नहीं पतला है ज्याद है तो यहां पर सबसे पहले मैं देखिए थोड़े से गार्णिसिंग के लिए बचाने वाली हूं। उसके बाद पपाया, बनान, है यनार, झी क्याम जो पुर। थोड़े थोड़े बंच बचा लिए मैंने गारनिसिंग के लिए और देखिए यहां पर मैं हरा फल नहीं है कोई भी तो पिस्टे का इस्ते माल करने वाली हूँ अच्छा भी लगता है यह और गारनिसिंग में भी अच्छा लगता है और हरे फलों के भी जो यह कमी है वो काटे तो आईए आफ हम कि सर्विंग भूल में इसको कर लेते हैं कि यहांद गादा क्षाण सवाद भी दिनी डिनी या तो बज़य लगता है थोड़ा सा पतला ही अच्छा लगता यह तो देखे बहुत ही टेस्ट लगने वाला क्योंकि ये ठंड ठंड बहुत अच्छा लगता खाने में तो अब गार्निश करते हैं तो देखे अनार पपीता क्यों लेसी सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो देखिये से अब मैंने केला भी डाल दिया है उसके बाद जो पिस्ता है, पिस्ते से गार निष्स करते हैं, तो देखे पिस्ता डालते हैं, कितना अच्छा कलर हो चुका है? एक बार जरूर ट्राइ करें, ये रेसिपी बनाना, बहुत ही आसान है, कोई भी बना सकता है, बहुत एजी है, तो देखे कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी अगर अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार जरूर ट्राइ करें इस तरह से कश्टड बनाना थैंक यू